नमस्कार दोस्तों, AutoCAD के लेक्चर में आपका स्वागत है। चलिए आज हम लोग नया कमांड सीखेंगे दोस्तों। ओपन कर लेते हैं फाइल को। तो दोस्तों आज का जो हमारा कमांड रहेगा वो ये प्रेस पुल पे बेस्ड रहेगा दोस्तों, ठीक है। तो इसको हम लोग समझेंगे दोस्तों ये होता क्या है दोस्तों, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रेस पुल दोस्तों करता क्या है, किसी भी आपका जो बॉन्डेड रीजन है या एरिया है उसको आपको एक्सट्रूड कर देगा, ठीक है। एज ए एक्सट्रूड ही यूज होता है, ठीक है। लेकिन दोनों में कुछ डिफरेंस है, उसको देखेंगे हम लोग दोस्तों। व्यू को हम लोग चेंज कर लेते हैं यहाँ पे हम लोग, और हम लोग क्या करते हैं, दो स्केच बनाते हैं, ठीक है। एक नॉर्मल रेक्टेंगल एक बनाते हैं सबसे पहले, ठीक है। कॉपी कर लेते हैं। और एक यहाँ पे फिर से कॉपी कर लेते हैं, एंटर मारते हैं। और अब क्या करते हैं, इस दोनों को थोड़ा सा हम एक्सप्लोड कर लेते हैं दोनों को। यहाँ पे जाके एक्सप्लोड कर लेते हैं। देखिए लाइन में कन्वर्ट हो चुका है। अब हम यूज़ करेंगे दोस्तों प्रेस पुल और एक्सट्रूड का कमांड, ठीक है। देखिए एक और हम लोग यहाँ पे एक्सट्रूड लेते हैं, ठीक है। सेलेक्ट करते हैं, एंटर मारते हैं और इसको हाइड दे देते हैं। देखिए तो ये पूरा कंप्लीट सॉलिड ऑब्जेक्ट हो गया। उसी तरह प्रेस पुल लेते हैं तो यहाँ देखिए ऑब्जेक्ट सेलेक्ट नहीं करना पड़ रहा है, यहाँ आपका बस बीच वाला रीजन आप सेलेक्ट कीजिए और इसको एक्सट्रूड कर दीजिए, क्लिक कीजिए। देखिए हो गया आपका दोस्तों, ठीक है। तो ये तो हो गया, क्लियर है यहाँ तक। अब फिर से हम जाते हैं एक्सट्रूड में। अब ये वाला जो एक्सट्रूड है आपका, ये एक्सप्लोडेड वाला, इसको हम लोग सेलेक्ट करते हैं और इंटर मारते हैं। तो देखिए इसमें एज अ सरफेस आपका एक्सट्रूड हो रहा है, ठीक है। लेकिन इसमें क्या होता है दोस्तों, जैसे प्रेस पुल हम सेलेक्ट करते हैं, बीच वाला रीजन देखिए यहाँ पे कंप्लीट एज अ सॉलिड आपका ये आपका जनरेट हो रहा है। बेसिक क्लियर इसमें क्लियर हो गया होगा कॉन्सेप्ट आपका, ठीक है। फिर से एक डायग्राम लोग ड्रॉ करते हैं दोस्तों, रेक्टेंगल को ड्रॉ करते हैं और इस बार क्या करते हैं, इसमें एक, एक सर्किल ले लेते हैं इसमें, ठीक है। और इसको कॉपी कर लेते हैं।
एंटर मारते हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें सपोज मुझे इसका बीच वाला जो पोर्शन है इसका एक्सट्रूड करना है, ठीक है। तो क्या होगा, इसको हम एक्सट्रूड करेंगे सबसे पहले, एंटर मारेंगे, Extrude कर दिए, फिर से एक्सट्रूड में जाएंगे, इस बार सर्किल को सेलेक्ट करना पड़ेगा दोस्तों। यहाँ पे सर्किल, राइट क्लिक इंटर मारेंगे, फिर सर्किल को एक्सट्रूड करेंगे दोस्तों, ठीक है। तो देखिए इसमें आ गया आपका सर्किल। अब इस सर्किल को सपोज मुझे इसमें हटाना है, होल करना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये फर्दर हम लोग यहाँ अगले सेक्शन में पढ़ेंगे सॉलिड या सब्ट्रैक्ट, ठीक है। सेलेक्ट करते हैं, एंटर मारते हैं, थ्री डी सॉलिड करते हैं और एंटर मारते हैं, तो ये हट गया आपका। देखिए ये फर्दर हम लोग पढ़ेंगे क्या होता है, ठीक है। इसमें होल हो गया, लेकिन जब हम प्रेसपुल का यूज़ करेंगे दोस्तों, देखिए यहाँ पे बस हम इस फिगर को बीच वाला को सेलेक्ट करेंगे और इसको हम लोग राइज कर देंगे, तो देखिए कितना आसान में आपका ये बन गया। और फर्दर हम इस सरफेस को भी हम एज अ प्रेसपुल हम लोग यूज़ कर सकते हैं। देखिए सपोज ये वाला को प्रेसपुल करना है, इसको सेलेक्ट कीजिए, आगे की तरफ बढ़ा दीजिए, टॉप वाला लेना है इसको बढ़ाइए, देखिए फर्दर उसको भी हम सेलेक्ट करके कर सकते हैं। लेकिन जब हम एक्सट्रूड लेते हैं, देखिए एक्सट्रूड में यहाँ पे ऑप्शंस आपको नहीं देगा सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों, ठीक है। तो ये वाला क्लियर हो गया होगा दोस्तों आपका प्रेस पुल और एक्सट्रूड में बेसिक डिफरेंस दोस्तों यहाँ पे क्या है। प्रेस पुल आपका सिंपली आपका कितना यूजफुल है एज कंपेयर टू एक्सट्रूड, वो हम लोगों ने देखा। और दूसरा ये था दोस्तों, प्रेस पुल जब भी आप सेलेक्ट कीजिएगा तो इसमें ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, आपका ये कंटिन्यूअस है। सपोज एक बार राइज कर दिए तो देखिए कमांड से आपका बाहर नहीं निकलेगा, ठीक है, ये कंटिन्यूअस आपका रहेगा। तो बस इसको इसके प्रेस कर लीजिए या एंटर मार दीजिए दोस्तों, तो कमांड से आपका बाहर निकल जाएगा। तो होप ये प्रेसपुल वाला जो कॉन्सेप्ट है आपको क्लियर हो गया होगा। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे दोस्तों, ठीक है। उससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो नीचे दिए गए Subscribe आइकन पर क्लिक करके Subscribe करें और कंप्लीट वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को प्लेलिस्ट भी देख सकते हैं दोस्तों। तो अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे दोस्तों। धन्यवाद, नमस्कार।